नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dinesh K Bohra. स्वागत है आपका बिंदास बोल के अंदर। Kejriwal के अरेस्ट का मुद्दा अब दुनिया भर के न्यूज़पेपर्स में छाया हुआ है। गल्फ के न्यूज़पेपर हो, पाकिस्तान के न्यूज़पेपर्स हो जैसे कि डॉन, इसके अलावा American newspaper famous New York Times, Washington Post, Britain का गार्डियन, द टाइम्स, ऑस्ट्रेलिया का Sydney Morning Herald, the Australian और दुनिया भर के और बहुत सारे पेपर्स के अंदर Kejriwal का अरेस्ट छाया हुआ है। अब विरोध के स्वर कई देशों के विदेश मंत्रालयों से निकलने शुरू हो गए हैं। दरअसल शुरुआत हुई जर्मनी से और जर्मन एम्बेसडर जो भारत के अंदर हैं, उन्होंने एक तीखी टिप्पणी की, अच्छी खासी बड़ी टिप्पणी की और ये टिप्पणी इतनी भारी थी कि भारत सरकार को नागवार गुजरी। मैं पहले वो बताता हूं कि जर्मन एम्बेसी ने क्या कहा, जर्मन एम्बेसडर ने क्या कहा। We have taken note, reacting to the Kejriwal's arrest. Germany क्या कहता है? We have taken note, India is a democratic country. We assume and expect that the standards relating to independence of judiciary and basic democratic principles will also be applied in this case. Like anyone facing accusations, Mr. Kejriwal is entitled to a fair and impartial trial. This includes he can make use of all available legal avenues without restrictions. यानी कि हमने संज्ञान ले लिया है, भारत एक लोकतांत्रिक देश है। हम चाहेंगे कि न्यायपालिका की जो आजादी है और उसके जो स्टैंडर्ड हैं, जो मानक हैं, और खास तौर से जो डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल है, बेसिक डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल, मूलभूत लोकतांत्रिक जो मूल्य हैं, उनको इस केस में अप्लाई किया जाएगा। और इसके साथ ही कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसके खिलाफ एक्यूजेशंस होते हैं, जिसको अपराधी घोषित किया जाता है, Kejriwal को वो सारे अधिकार मिलने चाहिए, एक फेयर और इम्पार्शियल ट्रायल, एक निष्पक्ष ट्रायल, यानी कि निष्पक्ष मुकदमे के सारे अधिकार Kejriwal को मिलने चाहिए। इसका मतलब वो सभी किस्म की लीगल एवेन्यूज बिना रेस्ट्रिक्शन के, यानी कि जो भी उसको लीगल हेल्प चाहिए उसे वो पाने का हकदार है। ये बात कही जर्मनी के एम्बेसडर ने। लेकिन फिर भारत ने उनके जॉर्ज एंसवीलर, जो कि डेप्टी एम्बेसडर हैं, उनको बुलाया और कहा कि हमें ये स्वीकार नहीं है जो आप कर रहे हो, हमें ये स्वीकार नहीं है जो आप कर रहे हो, आप जो कर रहे हो वो उचित नहीं है। लेकिन जब भारत ने जर्मनी के राजदूत को तलब किया था और अपनी कड़ी नाराजगी व्यक्त की थी, वो ये कहा था कि आप भारत के अंदरूनी मामलों में हस्तक्षेप कर रहे हैं, ये आपका अधिकार नहीं बनता है। अब भारत की मीडिया ने, जो गोदी मीडिया है, इस बात को बढ़ा चढ़ाकर बताया कि भारत का जर्मनी को करारा जवाब। किसी ने लिखा कि भारत का जर्मनी को तमाचा, भारत ने जर्मनी को डांट फटकार लगाई कि तुम्हारा हक क्या बनता है। पर साहब, अंदरूनी मामलों में हस्तक्षेप या फिर बायलेटरल मामलों में हस्तक्षेप, भारत ये कहने की कोशिश कर रहा है कि मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा। ये बात थी दो दिन पहले की जर्मनी के साथ। अब आते हैं अमेरिका की आपत्ति आती है। अब अमेरिका का विदेश विभाग आता है। अमेरिका का विदेश विभाग क्या कहता है साहब? उनकी भी जो सारी की सारी आपत्तियां हैं काफी कड़ी हैं। अमेरिका का विदेश विभाग कहता है हमने इसका संज्ञान लिया है और Kejriwal की गिरफ्तारी की रिपोर्ट्स पर हम नजर बनाए हुए हैं। हम भारत के अंदर निष्पक्ष कानूनी प्रक्रिया की उम्मीद करते हैं और हम Kejriwal के निष्पक्ष, पारदर्शी और टाइम बाउंड लीगल प्रोसेस की उम्मीद करते हैं। कमाल की बात है साहब, अजीब सी बात है। किसने कहा ये? अमेरिकी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता सेबेस्टियन फिशर। तो उन्होंने कहा कि हां, हमने संज्ञान ले लिया है, हम नजर बनाए हुए हैं, इंडिया डेमोक्रेटिक कंट्री है, लेकिन जो बेसिक लोकतांत्रिक प्रिंसिपल हैं और जो स्टैंडर्ड्स हैं और न्यायपालिका की जो आजादी है उसे भारत Kejriwal के केस में लागू करेगा, हमें उम्मीद है। अब सवाल ये पैदा होता है, क्या भारत अमेरिकी राजदूत गारसेटी को तलब करेगा? मैं नाम भी बता रहा हूं उनका, और उनसे कहेगा कि आप भारत के अंदरूनी मामलों में क्यों हस्तक्षेप कर रहे हैं, आपको क्या हक बनता है कि आप भारत के अंदरूनी मामलों में हस्तक्षेप करो। वैसे भारत की एक पॉलिसी रही है कि भारत के अंदरूनी मामलों में और भारत के बाइलेटरल इश्यूज में, यानी कि द्विपक्षीय किसी दो देश, भारत के साथ किसी एक देश के संबंध है, उसमें भारत तीसरे देश की दखलंदाजी बर्दाश्त नहीं करता है। ये बात सही है, लेकिन उसके ऊपर प्रतिक्रिया और रिएक्शन दोनों में फर्क आ गया है। पहले ये प्रतिक्रियाएं जो होती थी सटल होती थी, मैसेज दे दिया जाता था कि आप जो कह रहे हैं वो हमें मंजूर नहीं है। लेकिन अब इंडिया इसका जवाब दादागिरी से देना चाहता है कि we don't like it, please take note. ऐसा जैसे कोई कोई रीजनल बड़ा कोई दादा होता है ना, उस ढंग से। अब मैं देखना चाहूंगा कि क्या भारत अमेरिका के एम्बेसडर को जर्मनी के एम्बेसडर की तरह कॉल करेगा और उससे कहेगा कि हमें आपका ये हस्तक्षेप मंजूर नहीं है, ये हमारा अंदरूनी मामला है, आपको कोई हक नहीं बनता। वैसे ही कई बार जैसे कि अमेरिका ने कहा कि मैं अगर आप कहो तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में मीडिएशन करवा सकता हूं कश्मीर के इशू पे, तो भारत ने कहा था बायलैटरल इशू है, you don't come in between, we don't need you. क्या भारत वास्तव में हर वक्त ऐसा ही बिहेव करता है? नहीं। मैं आपको एग्जांपल देता हूं। दो दिन पहले क्या होता है, दो दिन पहले चीन कहता है कि अरुणाचल प्रदेश मेरा है, उसके ऊपर अमेरिका की प्रतिक्रिया आती है कि हम मान के चलते हैं कि अरुणाचल प्रदेश पूरा का पूरा भारत का हिस्सा है। भारत के विदेश मंत्रालय ने क्यों अमेरिका के राजदूत को बुलाकर तलब नहीं किया कि भाई ये हमेरा और चीन का आंतरिक मामला है, बायलैटरल मामला है, आप कौन होते बीच में दखल देने वाले? क्या भारत ने अमेरिका को बुलाया, उसके राजदूत को तलब किया? क्यों? अब क्या हो गया था? क्योंकि आपके फेवर में स्टेटमेंट जा रहा है, लेकिन बायलैटरल इश्यूज है इंडिया चाइना का। Who is America to interfere and say that मैं मानता हूं कि अरुणाचल हमारा, हमें आपसे सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। Why India did not retort? और अब अमेरिका ने कहा है कि Kejriwal के मामले में ऐसा है, तो क्या भारत गारसेटी साहब को बुलाएगा क्या, तलब करेगा क्या, जैसे जर्मनी के एम्बेसडर को तलब किया था? मैं इसको वॉच करूंगा, इसके ऊपर नजर मैं भी बनाए रखूंगा। लेकिन एक नजर और भी बनाइएगा, जयशंकर दो दिन पहले क्या बोलते हैं फिलीपाइंस में, मनीला में। फिलीपाइंस और चीन के बीच में बायलैटरल जो संबंध है उसके डिस्प्यूट्स हैं, डिस्प्यूट्स हैं साउथ चाइना सी के अंदर कि तेरी सीमा कहां तक, मेरी सीमा कहां तक, समुद्री सीमा। और वहां पर जयशंकर साहब फिलीपाइंस यानी कि मनीला और चीन के बीच के जो संबंध है, झगड़ा है, उसमें कूद गए और कूद के कहते हैं जो फिलीपाइंस है हम उसका समर्थन करते हैं, उसके जो स्टैंड है हम उसका समर्थन करते हैं। चीन ने कड़ी आपत्ति जता दी बड़ी, who is India to interfere in the bilateral relations between Philippines and China. बड़ा रिटॉर्ट आया, इंडिया चुप होकर बैठ गया, चुप, चुप्पी आ गई, जयशंकर चुप हो गए, मोदी भी चुप हो गए।
अब मैं प्रतीक्षा करूंगा कि क्या इंडिया अमेरिका के एम्बेसडर गारसेटी को बुलाएंगे, तलब करेंगे और उनसे कहेंगे कि Kejriwal का मुद्दा हमारा अंदरूनी मुद्दा है and who are you to interfere, जैसे कि जर्मनी के एम्बेसडर को तलब करके कहा। वैसे इस गारसेटी से पार पाना आसान नहीं है। मैं आपको एक किस्सा बताता हूं सिर्फ एक मिनट के अंदर। डोनाल्ड ब्लोम जो है वो अमेरिका के पाकिस्तान में एम्बेसडर है और वो दो बार पीओके का चक्कर काट चुके हैं। भारत ने आपत्ति जताई कि आप पीओके में क्यों जा रहे हो, डोनाल्ड ब्लोम वहां क्यों जा रहे हैं, ये हमारा इलाका, पीओके हमारा है। लेकिन वो तो पाकिस्तानी कश्मीर में गए थे, वो उनके कब्जे में है और हम कहते हैं हमारा, तुम इसका मतलब पीओके के अंदर आप हमारी परमिशन के बिना नहीं जा सकते। जब भारत ने जी ट्वेंटी की एक मीटिंग कश्मीर में की, श्रीनगर में की, तो उस समय भारत के गारसेटी जो थे श्रीनगर गए थे। आप सोचिए, तो पाकिस्तान ने आपत्ति की कि श्रीनगर के अंदर जो कि हमारा है, ये कश्मीर हमारा है, कश्मीर वो पाकिस्तान कहता है कश्मीर हमारा है, हम कहते हैं उनका कश्मीर हमारा है। तो वहां पर पाकिस्तान ने आपत्ति की कि ये श्रीनगर में मीटिंग क्यों है, ये कश्मीर हमारा है, और गारसेटी वहां क्यों गए? फिर एक पत्रकार ने एक मीटिंग के अंदर गारसेटी से पूछ लिया, जो अमेरिकन एम्बेसडर इंडिया में, कहता है आप जो खास तौर से आपके जो साथी हैं डोनाल्ड ब्लोम, वो पीओके में गए, भारत ने इस पर ऑब्जेक्शन लिया, आप क्या कहेंगे? बोलता हम भी तो आपके कश्मीर में गए थे, श्रीनगर के अंदर जी ट्वेंटी की मीट के अंदर, वो उनके कश्मीर में गए, हम आपके कश्मीर में गए, आपको क्या आपत्ति है उसमें? तो पत्रकार चुप रह गया, वो पिन डाउन करना चाहता था, लेकिन गारसेटी की जो रिप्लाई थी अमेरिकन एम्बेसडर की इंडिया में, वो इतनी सख्त थी कि वो तिलमिला के रह गया। कहता है वो उनके कश्मीर में गए ना, हम आपके कश्मीर में गए ना, बात खत्म हो गई ना, वो उनका कश्मीर है, ये तुम्हारा कश्मीर है, ये आप कैसे कह सकते हैं कि वो भी तुम्हारा कश्मीर है और वो कहते हैं ये हमारा कश्मीर है? You decide between. अब मैं भी प्रतीक्षा करूंगा, लेकिन Kejriwal का मुद्दा बड़ा बनता जा रहा है। अब बात सिर्फ अमेरिका की और जर्मनी के लिए, और देशों के अंदर भी अब ये प्रतिक्रिया आएगी। जो मोदी विष के बीज बो रहे हैं, फल तो भोगना पड़ेगा और कहीं ना कहीं इन प्रतिक्रियाओं के लिए तैयार रहना पड़ेगा। अब एक मूट क्वेश्चन लास्ट का और, क्या भारत पर अमेरिकी सैंक्शंस लगेंगे? देखिए, अमेरिकी सैंक्शंस कब लगते हैं? जब किसी भी कंट्री के अंदर डेमोक्रेटिक प्रक्रियाओं का ह्रास होना शुरू हो जाता है, और ये लगातार उनकी एडमिनिस्ट्रेशन देख रही है कि हिंदुस्तान के अंदर डेमोक्रेसी को क्रश किया जा रहा है मोदी के द्वारा और पूरी ऑटोक्रेसी आ रही है। और इन हालातों के अंदर जहां अमेरिका ये पाएगा अभी थोड़े दिनों के अंदर अंदर कि भारत कहीं ना कहीं मानव मूल्यों का पालन नहीं कर रहा है और भारत कहीं ना कहीं उन मूल्यों पर चल रहा है जो डेमोक्रेसी के और मानवीय मूल्यों के खिलाफ है, तो वहां से अमेरिकन जो एडमिनिस्ट्रेशन है, they initiate the proceedings of sanctions. और भारत अगर इसी रास्ते पर चलता रहा तो अमेरिकी सैंक्शंस लगना कोई बहुत दूर नहीं है। और अगर एक बार को अमेरिकी सैंक्शंस लग गई तो फिर ये पांच साल को जाती नहीं यहां से, और फिर उसके बाद बर्बादी का एक दौर शुरू होता है, जो हमने खास तौर से जब अटल बिहारी वाजपेयी ने एटम बम फोड़ा था पोखरण का दोबारा इंदिरा गांधी के बाद, उसके बाद भारत के ऊपर जो सैंक्शंस लगी थी अमेरिका की, उससे बाहर निकलने में भारत को कितने साल लगे थे, ये लोगों को भूलना नहीं चाहिए। और जैसे जैसे भारत में डेमोक्रेसी का ह्रास होगा, अमेरिकी सैंक्शंस और प्रतिक्रियाएं स्ट्रांग होती जाएंगी, ध्यान रखिएगा। तो हम भी सैंक्शन से बहुत ज्यादा दूर नहीं हैं। धन्यवाद आप सबका, शुक्रिया।